भाग कर ख़बर बेखोफ जुबां बेबाग अंदाद देज लुट जाएगा अब ये आसार नजर आते हैं हुकूमत में अब गदार नजर आते हैं अब प्रधान मंतरी जी सिखाएंगे का आम कैसे खाये जाते हैं कि चूज के खाये या काट के खाये हम तो मेंगो शेक बना के पीते हैं उन्होंने बेबाग कहा कोई ये ने कहा उसने कहा कि मैं 35 साल भिक्षा मांग के खाया कोई दम है आज के डेट में गठवंधन का कोई भी निता कह दे कि मैं परोशी से मांगे खाया आज फिर पाली का बजार में हैं लोग संड़े की चुट्टी में गोमने जाते हैं लेकिन यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग है जो आप लोग डिबेट में देखते हैं हर संड़े अक्ष्यकुमार को इंटर्वी दिया वो गैर राजनितिक उन्होंने कहा है आम चूसने से लेका रोट ट्वीटर तक की बात वह सारी होई है लेकिन मेरा सवाल है कि प्रदान मंतरी मोधी प्रेस कॉंफरेंस से क्यूं भागते हैं पिछले 5 साल के कार्यकाल में उन्होंने ए पर बोला करते थे उन पर भी बात करेंगे तो चुरुआत करते हैं इस नई लड़के से आप जानते ही हैं यह हैं लोग कहते हैं कि हैंड डिवेट में क्यों आ जाता है तो संडे के दिने घुमने आते हैं तो लोग मिल जाते हैं मैं पूछना चाहूंगा कि यह जो प्रेस कॉंफरेंस से मोधी जी भागते हैं इसकी वज़ा क्या है देखिए पहले तो एक फेरा फेरी वाला इंट्रिवी ले रहा है ठीक है और जिसके पास अपने देश की नागरिक्ता नहीं है वो आके यहां पर प्रधान मंतिरी जी का इ पुछना चाहता हूं परधान मंतिरी नरेंदर मोधी जी ने जब वो खुले आम कहते हैं कि मैंने कुछ गलत काम नहीं किया मैं तो देश को बहुत आगे ले गया हूं तो रवीश कुमार के सामने इंट्रिवी देने से क्यों घबराते हैं वो ठीक है एक चोटा सा सवाल और कि में इस्यूंकि एक्चिन में वह जो बंदा है वे दलीत इनसान वोते हैं इस एक्चन में और अपने को आपको करना है वो हलेट करते हैं अब रविष्ट कुमार के बात करो अभी आपके प्रगवा में अटाइक हुआ उनके बारे में त्यू नहीं कि रिका पाकिस्टन में जाके यह रिपोर्टिंग करें यह देखो रवीष्ट कुमार के साथ जो सबसे बरी इशू है कल उसका हमने चैनल देख रहे थे वह यही कैलकुलेशन दे रहा था कि 63% भाजपा ने दलित की टिकेट काटी, कॉंग्रेस ने इतनी परसंट काटी, ठीक है, वो लेकिन वह यह नहीं बोल रहा था कि जिन लोगों के टिकेट काटी है, वहाँ पे जो रिजर्ब सीट है, फिर वही कंडिडेट जो लोग काम नहीं किया है, पॉफॉमेंस जिनकी सही नहीं रही, उनको भाई आउट किया गया, फिर उनके जैसे आपके उधित राज के जगह पे हंस राज हंसा है, आप समझ गए ना, तो ऐसे ही काम किया गया, तो आपका रभीश कुमार एक मीडिया का पेर डेजन्ट है उसका भाई पटना में सक्स रेकट चलाता था जो कॉंग्रिस का द्याथ है, उसके उपर डिबेट नहीं करेगा, उसके उन्होंने आरोप लगा रहे हैं तो आप एक काम करिए करन थापर को दीजिए, करन थापर को इंटरव्यू दीजिए, पर बिल्कुल जैसे इन्होंने खाना कि दलाल है और जिस तरीकले के लोगे झाल का पेट मीडिया है और ओर मीडिया क्या कर रहे हैं कि जो रवीष कुमार परभान जानते हैं आपका सवाल है कि नरेंदर मोदी आज तक के कुछ बात चैनल की नहीं हो रही है आपका सवाल कहता क्या है कि नरेंदर मोदी अंजना हमकस्यप स्वेता सिंग और राहुल कमल को दे सकता इंटर्विव तो रमीश कुबार करन थापर को क्यों न दे मैं आपको जवाब देना चाहता हूं लेकि का मसलक अच्छा है सब की अपनी मंझील अपना अपना रास्ता आपके सवाल का जवाब यह है कि यह हम और आप तैने कर सकते कि कि इंटर्विव किसको दिया जाएगा इंटर्विव का मतलब यह होता है कि अपनी बात और कर रखना जैसे भी आप हमसे पूछ रहें तो मैं अपनी बात को रख रहा हूं मैं अपनी लिखीवी बातों को आप तक रखा मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता और जवाब भी मैं आपको देना सवाल मेरा यह है कि मीडिया क्या कम करा देश को पता नहीं है पता है आज तक कोई मीडिया लिखा है कि नरंदर मोधी तीन टर सरकार यूपिया सरकार और उसकी मुखिया जिसको अपनी बाता में च्वध्राइन कहते हैं यूपिया चेयर परसान सौनिया गंदी उस्टेम क्यों नहीं कहा करें ओ मीडिया लिखो कि यह जो है लोक तंत्र में जीते हुए मुकमंत्री और इनको अधिकार है यूसे जाने क उन्होंने बेबाग कहा कोई यह ने कहा उसने कहा कि मैं 35 साल भीक्षा मांग के खाया कोई दम है आज के डेट में गठवंदन का कोई भी नेता कह दे कि मैं परोशी से मांग के खाया नहीं कह सकता लेकिन मैं आपको कह सकता हूं कि वह नेता जो गठवंदन में जितने भी न सबने जंता को लूट कहाई है लेकिन बैस मुधाराइथिक नरेんだर मोधी इ mày है अपने मुद्ये पर चांगे इंड़ आरंगरर्ण जी के अंस्वार कोई भी बैक्ती नहीं चलेगा एक अंस्वार सब्द होता है उसको क्या होता है भरष्टाचार का जाता है वहीं नितिश कुमार जी उद्धव ठाकरे जी राम विलास पासमां जी तमाम देश के गटमंधन अगर वो दूसरे दल के जाते तो भरष्टाचार ह हो जाता है इनके यहां बरष्टाचार भी करें तो देश भक्त कैसे होता है वहीं मनोस्तिवारी जी वहीं रभी किसन जी दूसरे दल के था चुनाव हार गए वह काते बरष्टा इनके साथ आते चुनाव जीत जाते हैं अगर कोई कमजोर बैक्ती कमजोर घर के छोड़ दे अगर 2009 में राम ब्लास पास्मांजी चुनाव नहीं हारते यह बीजी पे में कभी नहीं आते अटल ब्यारी जी सही नहीं थे क्यों हटे थे उस समय एक मिला रेक मिला इनोंने कहा कि कौम जाता है वह समझ गया जो भाजपा में जाता है वह अच्छा हो जाता है उनको शहीं क इनका नेता दूसरी बात कहता है कि भाजपा के पास एक वाशिंग मशीन है जिसमें कॉंग्रेस के बुरे आदमी जाते हैं और धोके अच्छे आ जाते हैं और यह बात इनकी जाईज है लेकिन ऐसा क्या है कि बीजेपी के जो आदमी कॉंग्रेस में जाते हैं वह कौन सा व और सिर्फ धन की बात करता था काला धन लाएंगे ये करेंगे वो करेंगे पबलिक उनको चुनके लाई वो परधान मंत्री बने और परधान मंत्री बनने के बाद उन्होंने परधान मंत्री बनने के बाद उन्होंने सिर्फ और सिर्फ मन की बात करी अगर थोड़ा सा भी वह चिन्ना को सैकुलर किसे ने कहा था लाल कृष्ण अडवानी और उनके मज़ार पर कौन गया था लाल कृष्ण अडवानी बिन-बुलाय महवान बनके बिर्यानी खा कर आते हैं और मांके पेर चूकर आते कौन गया था परधान मंतुरी मोदी-जी अब आप यह बताईए ये प्रसंसा कर रहे हैं नवाज शरीप के घर में इन्हों ने एक बड़ी आपती जनक बात कही है कि गोदी मीडिया मतलब यह चम्चा मीडिया को प्रसंसा कर रहे हैं गोदी मेडिया की प्रसंसा कर देकि पत्रकार पकिस्तान के प्रसंसा लेता है उनको फिर को पत्रकार चाले आप पकिस्तान सब्साराइब जो पार्टी एक आतंगवाद में लिफ्त महिला को टिकेट दे और जो ये कहे और शहीद हैमंद करकरे को अपमान करे और उस पार्टी वो कहे का आतंगवाद आतंगवादी को टिकेट दे उस पार्टी का क्या है आप बताईए मेरे को सुनिये साथ वी परक्याद धाकुर कहती है के सूतक लग गया और साथ दिन में दस आतंगवादी पाकिस्तान से इंडुस्तान में दाखिल होगा है यानि के उन्होंने शराब किसको दिया था है मंद करकरे को दिया था या भारत को दिया था अपने एक मिलिट मैं बोल रहा हूँ अराम से बोल रहा हूँ दो हजार दो हजार चप्पी सिगारे का हमला हुआ था इतना बड़ा बंबाई में अटक हुआ था पाकिस्तान को जवाब देने के लिए सेना को आदेश दिया नहीं गया और हुरियत नेताओं को कॉंग्रेस बचा रहा है और अबजल गुरु करता है शहीद का दर्जा दो अबजल गुरु को कसाब को कसाब को अंड़ा जिल में क्यों रहा है देखिए पहली बात तो मेरे भाई ने कहीं जो मैंने इनका पहले भी सुना इनोंने बोले रवीश कुमार को लेकर कि वो दलीतों की बात करते हैं तो रवीश कुमार जी नहीं परधान मंतिरी नरेंदर मोदी जी भी यूं कहते हैं बाशन में कि मैं OBC कहूं मैं नीचली जात कहूं दलीत हूं इसलिए कॉंग्रेस मुझे परिशान करते है दूसरी बात बोपाल के अंदर पोस्टर लग रहे हैं कि आप देखते हैं आतंकवादी आप कैसे आतंकवादी आएगा तुमने खुद आतंकवादी को वहाँ से ठिकट दिये साथ भी प्रग्या ठाकुर को तो आतंकवादी आएंगे कहां से मोदी जी नहीं पूरा भारते जंता पार्टी हर राज में अपनी साखा भी खाता भी खोले लेकिन उद्धर ठाकरे जी के लिए और राम बिलास पास्मान जी के लिए गुजरात में कोई ना साखा है ना खाता है आज एक दलित रास्पती है आज एक दलित रास्पती है अज एक दलित रास्पती है मैं दो अलफास कहना चाहता हूँ के शहीद हेमंद करकरे जिन्हें अशोक चक्र दिया गया उनको सलाम करता हूँ और उनको नमन करता हूँ मैं हमें हेमंद करकरे जैसे शहीद चाहिए हमें साधवी परग्य ठाकुर जैसे आतंगवाद नहीं चाहिए कांग्रेस को पूरे हर आतंगवादी नजर आते हैं यह कांग्रेस को बोले कि हर बागवादारी में आतंगवादी नजर आते हैं हमारे मुल्क के चौर बरे सातिर हैं सब के सब चोकिदार बन बैठे हैं अनपद है बजीर आजम बड़े लिके लोग पकोरा बेच के बेरुजगार बन बैठे हैं अब और सब्सक्राइब करते हैं आज जो बहते हैं तरीके का अपमान नहीं होने दुआ हैं तामने का पोस्टर देखो वहां लिखाए ना वोट और ना जोब ना वोट सुनो सुबह चाहे दिन में पकोड़ा और रात में चोकिदारी कौन के तर नहीं है रोजगार इनो टा सरकार रही है चाचा नहरु नहीं रही है और इंडरा गांधी रही है राजीव गांधी रहे हैं शतर साल में बता देशी के पाद यह निव मोदी जी दे पास साल सरकार को भी हुए है जो लोग जो लोग जो 謹तिसाद में रौजगार्नी दे पाई चोर जो इतलेको तो PC पिच्चर दिखाऊं किस करते हैं उनके मोज लेते हैं यह सतर साल में भारतिय जंटा पाटी के अटल भीहरी बाजपई जी को गाली दे रहे हैं इनको नहीं पता हम सबरने हिंदू है पाले तो जलने वला जला करें किस्मत मोदी के साथ है नम्मर एक, मोदी जी का कहना है, शान्ती नहीं तब तक जब तक सुख भाग ना नरका समो, नहीं किसी को बहुत अधिखो, नहीं किसी को कम हो, जमीन पे रहने वाले की चिंता जो मोदी करता है, उससे इन लोगों में जो दलाल थे उनको जलन हो गया है, और ये जल करके देख साय नझार आते हैं, हुकूमत में अब गद्दार नझार आते हैं, कहते ही हैं, करते तो कुछ हा ही नहीं, ना भी तक क्या, शुर्ड तक स्लो Hambाग कुछ नहीं था कॉछ नहीं था आप कोई भी एक काम तो बता दो जो ढंका किया हो भाईया लोग है और जो भगवावादी जो बीजीपी की लोग है उन्हें सब को आतंगवादी कहेंगे कोई भी हम भी आतकवादी हैं कांग्रेश वाले के लिए अब लोग भी आतकवादी लेकिन ब्हुत हो रहा है हर हमारे देश आजाना बहुत अची जिस्तिदीप है इंसे बूझलो पास चाल में देश क्या ची है इस देश में को एक आदमी दख्का लगा रहा है क्या ये बताओ इस देश में कहा जा रहा है असांती आतमवाद ये नेताओं से जादा मीडिया कर रही है और मीडिया के लिए कंदरेंद्स मोदी ने वह बोला है कि जब टमाटर महंगे होते हैं तो लोग जाते हैं घर वाक ग्रहणीयों के पास की टमाटर महंगे जब उनके पास नहीं जाते हैं यह बढ़ी होई है तो यह थे दिल्ली में कनाट प्लेस में लोगा घूमने आते हैं उन्होंने अपनी बात रखी कुल कर बात रखी कॉंगलेश वर्सीज बाजपा यहां पर रहा खर कुछ सवाल थे कुछ सवाल सतर सालों के थे कुछ सवाल पास सालों के थे